दोस्तों, आप सबको स्वागत है आपके अपनी चैनल fantasyduniya में। इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Night Cliff cricket club versus Waratah cricket club के बीच जो खेला जाएगा third leg, right third leg का match Carlton Mead Premier Grade trophy का। तो देखो, दो लेग का मैच हो चुका है, हम लोग आएंगे उसमें सात टीम खेलेगा, सात टीम में से कल तीन मैच होंगे, एक टीम बाई हो चुका है, मतलब इनका सात टीम है तो एक टीम आ, हमेशा बाई होता है। हम लोग आएंगे, सब कुछ में आएंगे, ठीक है। नेक्स्ट जो मैच होगा वो उसका भी कवरेज आपको इस चैनल में मिलेगा, तो फटाफट से आप अगर चैनल में न्यू हो तो सब्सक्राइब कर देना, वीडियो अंत तक देखना बिना स्किप किए हुए, because आपको ना वीडियो में ये टीम्स जो ऑलरेडी खेल चुके हैं कुछ मैच उसके रिकॉर्ड में आपको बताऊंगा बताऊंगा वीडियो में इनके प्लेइंग इलेवन, हाँ प्लेइंग इलेवन आप सही बोला, प्लेइंग इलेवन, एग्जैक्ट प्लेइंग इलेवन हम लोग डिस्कस करेंगे वीडियो में, इससे बाहर कोई नहीं खेलने वाला। और फिर हाँ कैप्टन वाइस कैप्टन चॉइसेस, तो ध्यान से वीडियो अंत तक देखना, पसंद आए तो आप लाइक कर देना, चैनल में नहीं हो तो जरूर से सब्सक्राइब कर दो एंड नोटिफिकेशन बेल दबा दो। रीज़न क्या है ना, इसके बाद जो मैच होगा इसी मतलब Carlton Mead Premier Grade trophy का, तो उसके भी कवरेज आपको मिलेंगे, कंप्लीट कवरेज मिलेगा। तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल दबा देना ताकि फ्यूचर की वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तंजानिया टी टेन भी आने वाले हैं, उसकी भी कवरेज मिलेंगे। तो जितने भी डोमेस्टिक हो जाते हैं, आईपीएल जैसे मैचेस होते हैं, सभी के कवरेज आपको इस चैनल में मिल जाते हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, ठीक है। ये जो मैच होगा ये सुबह सात बजे स्टार्ट होगा, इसके रिलेटेड जितने भी अपडेट्स है सात बजे के आगे तक, मतलब <laughs> सिक्स पॉइंट फिफ्टी नाइन, हाँ सिक्स पॉइंट फिफ्टी नाइन तक आपको सब कुछ मिलेगा हमारे टेलीग्राम चैनल में, ठीक है। तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल में ज्वाइन हो जाना, फ्री चैनल है, फटाफट ज्वाइन हो जाना। फ्यूचर के वीडियोस, फाइनल अपडेट सब कुछ टेलीग्राम पे आता है, तो टेलीग्राम ज्वाइन हो जाना, जिसका लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूंगा, ठीक है। बहुत ज़्यादा मेहनत हो गया, ठीक से वर्ड्स भी नहीं निकल रहे। डिस्क्रिप्शन में इस वीडियो के एक ब्लू कलर का लिंक मिलेगा जो होगा टेलीग्राम चैनल का, तो आप फटाफट से टेलीग्राम चैनल ज्वाइन हो जाओ। अगर लिंक काम नहीं किया, लिंक काम करेगा 99% चांस है, तभी भी मैं बता रहा हूँ, अगर लिंक काम नहीं किया तो आप at the rate team F D F जो यूज़र नेम है ये भी सर्च करके आप टेलीग्राम ज्वाइन हो सकते हो। देखो मैं सिंपली आपको दिखा रहा हूँ, यहाँ पे अगर टेलीग्राम पे जाता हूँ मैं at the rate team F D F search करता हूँ तो ये एक ऊपर में आएगा चैनल जहाँ पे बारह हज़ार के करीब सब्सक्राइबर है और नीचे में आएगा बारह हज़ार आठ सौ के करीब। ऊपर वाला में जाना, ठीक है। ये यूज़र नेम है, यूज़र नेम थोड़े नीचे करके दिखाता है, ठीक है, और इन्होंने गलत लिखा है, देखो user name at the team at the rate team F D F लिख के रियल लिख के रखा है, तो हो सके तो इनको गाइस कुछ कर देना, रिपोर्ट विपोर्ट। ये ऊपर वाला चैनल में ज्वाइन हो जाना जहाँ पे आपको फाइनल अपडेट मिलेंगे, कुछ विनिंग्स मिलेगा, कमाल का विनिंग। एंड इवन ना आईपीएल का विनिंग मैं वेट कर रहा हूँ, आईपीएल का विनिंग तो होगा टू हंड्रेड परसेंट होंगे, because हमारे कैप्टन थे गाइस, कौन था, हाँ गेल था, हाँ गेल था, राहुल कैप्टन थे, वाइस कैप्टन रोहित था, एंड हमारे पास राहुल चहर थे, शमी, अर्शदीप, रवि बिश्नोई, कैरन पोलार्ड। तो यार ये इसका वेटिंग आएंगे, मैं बाद में आता हूँ, ये सब छोड़ो अब हम ना इस मैच में आते हैं, बहुत कमाल का मैच होगा, ध्यान से देखना। अगर ये वीडियो आप अंत तक देखा तो आपको किसी फाइनल टीम नहीं चाहिएगा, इतना बढ़िया गाइस आप विन कर सकते हो, ठीक है। ध्यान से पूरा देखना। वाराता से, ठीक है, पहले मैं पास के रिकॉर्ड आपको बता देता हूँ, फिर इनका जो कुछ मैच हो चुका है उसके रिकॉर्ड बताऊंगा। ध्यान से पूरा वीडियो बिना स्किप करते हुए देखो।
ए पी अम्फरस्टोन जो भी नाम है इनका, ठीक है, A C Umpherston dream11 batting section में सबसे ऊपर है। स्पेलिंग गलत हो सकता है बट बंदा वही है। इनका तीन सौ तिरासी डोमेस्टिक मैचेस में बत्तीस का एवरेज से दो सौ पचासी विकेट भी है, मतलब बत्तीस का एवरेज बैटिंग से एंड बॉलिंग से दो सौ पचासी विकेट है। अब देखो समझो बात, ये बॉलिंग किया नहीं था लास्ट मैच जो खेला था, लास्ट मैच में ये क्या खेला था मैं आपको बता देता हूँ थोड़ा नीचे आके। इन्होंने ना गाइस ये रहा, इन्होंने ओपन करते हुए ना नब्बे रन किया था। मैं आऊँगा ये सब में बाद में आता हूँ, पहले आप देखो इनके पास के रिकॉर्ड, इनको रख लेना, अच्छे लगे मुझे रिकॉर्ड से। आईसी कॉनवे जिन्होंने लास्ट सीजन में चौदह मैच में पाँच सौ इक्कीस run, one of the top leading run scorer, बहुत ही शानदार बैटिंग है, शानदार प्लेयर प्लेयर है गाइस, आप अपनी टीम में जरूर रख लेना, ठीक है। डीजे हंटर जिन्होंने दो सौ छियासी मैच में उनतीस का एवरेज एक सौ वन नाइनटी नाइन विकेट लिया है। लास्ट ईयर ये खेले नहीं बट इस ईयर में ये खेले, अच्छा परफॉर्मेंस था, तो डीजे हंटर मेरी टीम का मस्ट पिक होगा एंड विकेट भी लिया लिए थे, ठीक है। जे ये कैडन फुल देखो अठहत्तर मैच में एक सौ ग्यारह विकेट, समझ रहे हो ना, उनतीस का एवरेज है, प्योर ऑलराउंडर है। डीजे हंटर से भी ज़्यादा एवरेज देखो इनका अच्छा है, अठहत्तर मैच में एक सौ ग्यारह विकेट, कमाल का चॉइस है, रख लेना। ये मैं इन दोनों का करियर रिकॉर्ड बता रहा हूँ बिकॉज इन्होंने लास्ट सीजन में खेले नहीं थे, ठीक है, जो कर्ल्टन प्रीमियर ग्रेड मैच था ना वो खेले नहीं थे लास्ट ईयर, तो इसके लिए मैं इनको करियर रिकॉर्ड बता रहा हूँ। बट इन्होंने ना इस सीजन ऑलरेडी एक मैच खेल चुका है वारा था, वो रिकॉर्ड में मैं आऊँगा तो उससे भी आप देख सकोगे दोनों कितने इंपॉर्टेंट है। एस विजिनी गुनारत्ने जिन्होंने दस मैच में लास्ट सीजन में केवल सत्तानवे रन का योगदान दिया था टीम के साथ, अड़सठ मैच में इनका सत्ताईस का एवरेज है ओवरऑल इनके करियर में, तो मैं इनको शायद ड्रॉप ही रखूंगा। यू विडा सिंह को तो कतई मतलब जहर प्लेयर है यार, लास्ट सीजन में तेरह मैच में एक सौ चौंसठ रन, नब्बे ओवर, उनतीस विकेट, मतलब ऑलमोस्ट तीन ओवर में एक विकेट, तो मस्ट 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 पिक, आंख बंद करके मस्ट पिक है, कैप्टन वाइस कैप्टन रख लेना। Last year head to head match में चार विकेट भी लिया था ये, ठीक है। डब्ल्यू रियान, इन्होंने दो सौ बहत्तर मैच में दो सौ पाँच विकेट लिया, लास्ट सीजन ये ज़्यादा खेले नहीं। ये सनादा रुद्रा जिन्होंने dream11, संदारा रुद्रा जिनको गाइस dream11 ने रखा है गाइस एच एम बॉलिंग सेक्शन में, ये खेलेंगे नहीं, इनको मत लेना, सिलेक्शन इनका हाई है, इनका सिलेक्शन हाई होगा बिकॉज अच्छे प्लेयर है, ठीक है। एम पी वीरा सिंह के मस्ट पिक है, इन्होंने चौदह मैच में एक सौ साठ रन, एक सौ पच्चीस ओवर डाला था लास्ट सीजन में, बीस विकेट। मैं लास्ट सीजन का बता रहा हूँ, इनका करियर का नहीं, बिकॉज ये इतने इंपॉर्टेंट प्लेयर है, आपको करियर नहीं देखना पड़ेगा, आग बंद करना और ले लेना। फर्स्ट इनिंग्स बॉलिंग होगा तो कैप्टन वाइस कैप्टन भी आराम से रख ले रख सकते हो, बहुत क्वालिटी ऑलराउंडर लगे मुझे, लास्ट सीजन कमाल का था। सी जे जोबेल इनको विकी सेक्शन में मिलेंगे, लास्ट सीजन इनका तीन मैच में केवल तेरह, ओवरऑल एक सौ बीस में बारह का एवरेज, तो मैं नहीं लेने वाला। ए चंद्र सिंह को ट्राई कर सकते हो, जिन्होंने गाइस लास्ट मैच तो खेला नहीं था बट ये इस मैच में खेलेंगे। लास्ट सीजन में आठ मैच में तीन सौ एक रन था, इस सीजन तीन सौ इक्यासी मैच में ना, ये ओवरऑल इनका तीन सौ इक्यासी मैच में अड़तीस का एवरेज, एक सौ बीस विकेट है, तो मस्ट मस्ट पिक है ए चंद्रा सिंह है। आईसी जायसवाल को मैं नहीं लेने वाला, ठीक है।
मैं आऊँगा गाइस नीचे एनसीसी की तरफ, ध्यान से वीडियो देखना, मैं इनके पास के रिकॉर्ड्स बता रहा हूँ, इनके जो इस सीरीज़ का रिकॉर्ड है वो भी मैं बताऊंगा, ध्यान से देखना पूरा वीडियो। जे वराथाराजन, इन्होंने 236 मैच में 19 का एवरेज, एक सौ चौवन विकेट है करियर में। जे कुर्तिस दो सौ अड़सठ मैच 28 एवरेज, इकहत्तर विकेट करियर में। इन, इन दोनों ने लास्ट ईयर खेला नहीं था, ठीक है, ये सीरीज। Are मैकडलिफ, ये भी लास्ट ईयर खेले नहीं थे, 300 मैच में इनका 27 का एवरेज, 208 विकेट। देखो टीम कितना न्यू है, सभी न्यू न्यू प्लेयर है जिन्होंने लास्ट सीजन खेला नहीं। जेम हार्टिल 324 मैच में 33 एवरेज, तिरासी विकेट है लास्ट ईयर, मतलब इनका ओवरऑल करियर में, बिकॉज ये चार प्लेयर लास्ट ईयर खेला नहीं। टॉनकिन ने लास्ट ईयर खेले थे जिन्होंने 9 मैच में 125 रन बनाया था, ओवरऑल करियर एवरेज भी 14 है तो मैं नहीं लेने वाला। डब्ल्यू ब्लेयर, इन्होंने 248 मैच 23 एवरेज, एक सौ अट्ठासी, वन हंड्रेड एट्टी एट विकेट है ओवरऑल करियर, ये भी लास्ट सीजन नहीं खेला था। ये जो टीम है ना एनसीसी, कंप्लीटली न्यू प्लेयर्स से फाउंड किया गया है, बनाया गया है, तो मैं इनको शायद ये टीम मुझे थोड़े वीक लग रहे, थोड़े नहीं बहुत ज़्यादा वीक लग रहे। ये लास्ट मैच जो था कार्लटन प्रीमियर लीग का, वहाँ पे ये हार के भी आ रहा है। तो देखो ओवरऑल अगर देखते हो ना, वारा था बहुत बेटर लग रहे। और भी प्लेयर है इनके पास, जो ए बी रिचर्ड्स, इनका लास्ट ईयर 8 मैच में 14 ओवर डाला था, 84 रन किया था, 0 विकेट, बट इनका ओवरऑल करियर में 236 मैच में 12 एवरेज, 195 विकेट, बॉलिंग कर लेते अच्छे खासे। एंड सेंट लास्ट ईयर 8 मैच में 61 रन बनाया था, 61 ओवर भी डाले थे, 7 विकेट लिया था। गाइस देखो जनता क्या कर रही है, ए बी रिचर्ड्स के साथ जा रहा है। आप ना क्या कर सकते हो, डिफरेंशियल एंड सेंट को ट्राई कर सकते हो, जिन्होंने 8 मैच में 61 रन, 61 ओवर में 7 विकेट निकाले थे लास्ट सीजन में, मुझे अच्छे चॉइस लगे। एम कुद्रा देखोगे लास्ट सीजन में 11 मैच खेला था, 136 रन बनाया था, आप ट्राई कर सकते हो इनको अपनी टीम में, बिकॉज ये टीम वीक है तो इनका बैटिंग आने वाला है। पी हल 12 मैच में 72 ओवर 16 विकेट, बहुत अच्छे मुझे बॉलर लगा। एन सी मैकिनॉन खेलेंगे, बट आ, इनका रिकॉर्ड मेरे पास फिलहाल है नहीं, होने से मैं दे दूंगा। अब आता हूँ मैं इनके जो एक एक मैच हो चुका है, बिकॉज दोनों टीम ना देखो ये थर्ड लेग का मैच है, तो आपको लग रहा होगा कि दोनों टीम को दो दो मैच खेल के आना चाहिए, बट बिकॉज 7 टीम है तो 6 टीम का मैच होता है एक लेग में और एक टीम को बाई मिलता है। तो एक बार एनसीसी को बाई मिला था और एक बार डब्ल्यूसीसी को बाई मिला था, ठीक है। तो दोनों टीम एक एक मैच खेल के आ रहे हैं। तो एनसीसी देखो अपना मैच हार के आ रहा है, इनसे भरथा राजन जिन्होंने 5 रन किया था, 4 ओवर 1 मेडन 15 0। जे कुर्तिस 58 रन किया था, आर मैकडलुफ को 40 रन 1 डाउन आते हुए 8 41 पे 2। इस बार भी शायद ओपनिंग 1 डाउन ही खेलेगा। जेएम हार्टिल ने 60 रन का योगदान दिया था 2 डाउन खेलते हुए। टॉनकिन 0 किया था, लास्ट सीजन भी फॉर्म इनका खराब था, इस सीजन भी अच्छा नहीं है। डब्ल्यू ब्लेयर विकेट लेस थे बट 22 रन बैटिंग से। ए बी रिचर्ड्स 3 रन किया था, 10 ओवर डाले थे पूरा कंप्लीट, 31 रन 1 विकेट। एन सेंट ने 3.2 ओवर में एक मेडन डाला, 14 रन 1 विकेट। गाइस एन सेंट को ना डिफरेंशियल जरूर ट्राई करना, dream11 में बहुत नीचे है ये, लास्ट मैच में ओवर भी कंप्लीट नहीं कराया गया, बट कम देखोगे तो ए बी रिचर्ड से ज़्यादा बेटर मुझे लग रहे हैं इनके रिकॉर्ड्स, ठीक है। कुदरा को जरूर ले लेना बिकॉज मुझे इनका बैटिंग आने के ज़्यादा चांसेस है कंपेयर टू अदर जो कीपर है उससे।
जे डिक्स खेलेंगे नहीं, जनता का सिलेक्शन हाई है, मत लो, खेलेंगे नहीं, ठीक है, ध्यान से। पी हल खेलने वाले, इनका लास्ट सीजन विकेट लेस गया था लास्ट मैच, बट ये अच्छे बॉलर है तो मैं ले लूंगा। सी मैकिनन को मैं नहीं लूंगा। लास्ट सीजन में पी हल सोलह विकेट लिया था, याद रखना, मस्ट पिक है, ठीक है, ड्रॉप मत करो। एक मैच में विकेट लेस गया था तो गया था, बट अच्छे प्लेयर मुझे लगे। स्पेशली बॉलिंग फर्स्ट तो जरूर ले लेना, बॉलिंग सेकंड में आप रोटेट कर सकते हो, because हो सकता है ये जो टीम है एनसीसी शायद कुछ एक सौ, एक सौ बीस बनाए अगर बैटिंग फर्स्ट हुआ, बट हाँ बॉलिंग फर्स्ट हुआ तो पचास ओवर डालेंगे तो पी हल का विकेट लेना ऑब्वियसली लेंगे, ठीक है। ए सी अपर हिस्टोन इन्होंने खेला था लास्ट सीजन, लास्ट मैच वाराथा के लिए, जहाँ पे इन्होंने नब्बे किया था, कॉनवे का अड़तीस, वार्नन तीन रन किया था, अब खेल नहीं रहा है टीम के साथ, अब इनके जगह ना वो आ जाएंगे, कौन हम मैं दिखाऊंगा बाद में, रुको। डीजे हंटर, इन्होंने दो विकेट निकाले थे, साथ साथ इक्कीस रन, टू डाउन खेल रहा है, दो विकेट इक्कीस रन, तो मतलब आप अगर बैटिंग फर्स्ट हुआ तो जरूर कैप्टन वाइस कैप्टन बनाना डीजे हंटर को। जे कैडरम पुल्ले, इन्होंने दो विकेट निकाले थे, दस रन, अच्छे मुझे लगे। ये टीम मुझे बहुत स्ट्रांग लग रहा है। वीजी गुनारत्ने देखो ये नीचे खेला था, तो अब इस मैच में हो सकता है आर वर्णन अगर नहीं खेलेगा तो यू गुजी, गुज, क्या नाम है इनका, वीजी गुनारत्ने शायद वन डाउन खेले, ऐसा मुझे लग रहा है इस मैच में। वीरा सिंह मस्ट पिक है, लास्ट मैच में इन्होंने तीन विकेट निकाले थे, छः ओवर एक मेडन आठ रन तीन विकेट, तो सोचो कितना बढ़िया प्लेयर है। डब्ल्यू रियान को ले लेना बिकॉज इनसे एक बॉलर, ये इनसे एक बॉलर नहीं खेल रहा है, कौन नहीं खेल रहा है, ये नहीं खेल रहा है, ठीक है। सांदारा रुद्रा जिन्होंने पाँच ओवर दो मेडन तेरह रन एक विकेट निकाले थे, तो डब्ल्यू रियान शायद अब बॉलिंग कराएगा ज़्यादा बिकॉज इन्होंने लास्ट मैच में तीन ही ओवर किया था, बट अब ये सांदारा रुद्रा नहीं खेल रहा है तो शायद डब्ल्यू रियान को ज़्यादा बॉलिंग मिलेंगे। एम पी वीरा सिंह मस्ट मस्ट पिक है, जिन्होंने छः मैच दो ओवर दस रन एक विकेट निकाले थे लास्ट मैच में। जोबेल को मैं नहीं लूँगा, बहुत नीचे बैटिंग करेंगे बिकॉज इनका जो विकी है ना इनका यूज़ नहीं है, ठीक है। ये प्लेयर खेलेगा मुझे लग रहा है कि वन डाउन, शायद ये वन डाउन नहीं तो टू डाउन खेलेंगे, बट बहुत अच्छे रिकॉर्ड है इनका। लास्ट सीजन अगर देखोगे आप जाओगे तो ये लास्ट सीजन में आठ मैच में तीन सौ एक रन बनाया था। कौन, ये ए चंद्रा सिंह है, कुछ एशले चंद्रा सिंह होंगे नाम, ठीक है। अब मैं आता हूँ ना इनके पास के, मतलब इस सीजन में इन्होंने दोनों टीम एक एक मैच खेला। एनसीसी दो सौ तेरह रन चेस करते हुए दो सौ नौ रन तक पहुंच पाया था, ठीक है, बट आठ विकेट लॉस किया, लिया था छह विकेट फर्स्ट इनिंग्स में बॉलिंग करते हुए। वार्ता ने फर्स्ट इनिंग्स में बैटिंग करते हुए एक सौ नब्बे तक पहुंच पाया था, बट उनका जो ओपोनेंट था उनको छिहत्तर पे ऑल आउट कर दिया। तो समझ रहे हो ना, वार्ता का बॉलिंग भयंकर है, खास करके इनके पास ना दो ऐसे मतलब तुरुप के एक एक है एमपी वीरा सिंह, दूसरा है गाइस यू वीरा सिंह। ये दोनों भयंकर प्लेयर है, भयंकर ऑलराउंडर है, भयंकर बॉलर है, तो दोनों विकेट टेकर है, दोनों को रखना, कैप्टन वाइस कैप्टन जरूर यूज करना, स्पेशली बॉलिंग फर्स्ट, तो दोनों को यूज कर लो। अगर बॉलिंग सेकंड हुआ तो यू वीरा सिंह तो मेरी टीम का कैप्टन रहेंगे। एनालिसिस में आता हूँ, WCC will win the match, ये ऑलमोस्ट मतलब नाइन्टी परसेंट चांस है ये विन करेंगे। डब्ल्यूसीसी लास्ट ईयर के विनर भी थे। डब्ल्यूसीसी अगर चेस करता है तो गाइस क्या होता है, अगर चेस करता है तो ईजी चेस होगा। शायद मुझे लगता है कि दो से तीन विकेट मैक्सिमम गिरने वाले। अगर बैटिंग फर्स्ट किया तो हो सकता है डब्ल्यू सी सी ऑल आउट और बनना छः से सात विकेट तो जरूर गिरेंगे अगर बॉलिंग फर्स्ट बैटिंग फर्स्ट हुआ तो तब आप ओपोनेंट के बॉलर्स को ले लेना। कैप्टन चॉइसेस मेरी टीम का यू वीरा सिंह के सेफेस्ट मुझे लग रहे हैं, पक्का दो से तीन विकेट निकालते हैं ऑलमोस्ट हर मैच में। कॉनवे एक अच्छी चॉइस है बट बैट्समैन है ना, तो हो सकता है ये अगर पंद्रह बीस रन किया तो आपको दिक्कत देंगे, ठीक है। तो आपके ऊपर है कि इनको रखना है नहीं रखना है। एम पी वीरा सिंह है बहुत ज़बरदस्त चॉइस है ये, और यू वीरा सिंह है मुझे लगता है कि सबसे बेटर चॉइस है, दोनों को रख सकते हो। बट I Conway शतक भी मार सकता है तो ये थोड़े दिक्कत देंगे। आप बैकअप रख सकते हो, अदरवाइज शायद आप कॉनवे को वाइस कैप्टन सेफ बोलोगे, because हो सकता है कि एम पी वीरा सिंह विकेट ले जाए, बट वो आई कॉनवे शायद बीस तीस रन तो पक्का बना ही देंगे। फिलहाल मेरी टीम में मैंने जे कुर्तीस को ट्राई किया, ए अम पर स्टैंड जो भी नाम है इनका dream11 बैटिंग सेक्शन में सबसे ऊपर है। एम कुद्रा को मैंने ले लिया, मैंने वीरा सिंह को लिया, मैंने आर मैकडलूफ को ले लिया, मैंने जे कैंडरमैन को ले लिया, डी हंटर को ले लिया। देखो इनके पास ना मैंने सभी बॉलर्स को ले लिया, एम पी वीरा सिंह को ले लिया, यहाँ से मैंने पी हल को लिया एंड ए बी रिचर्ड्स। देखो आप क्या क्या चेंजेस कर सकते हो एंड मैं जो करूँगा, ठीक है, वो क्या होगा, मैं शायद ए बी रिचर्ड्स की जगह एन सेंट को यूज़ कर दूंगा। इसको मत लेना, इनका सिलेक्शन बहुत हाई है, जे डिक्स ये खेलेंगे नहीं तो इनको भूल जाओ, ठीक है। मैं शायद एन सेंट को ले लूँगा, ठीक है, एक चेंज होने से हो सकता है। एंड यहाँ से जे कुर्तिस का जगह जे हर्टेल, डिफरेंशियल ये दोनों चेंजेस होंगे, बट मैं प्रेफर करूँगा कुर्तिस को रखना बिकॉज ये ना पावर प्ले में बैटिंग करेगा। पावर प्ले के बाद ना हर्टेल जब मिडिल ऑर्डर खेलेंगे ना, इनको इनको फेस करना पड़ेगा वीरा सिंह, एंड ये इनको तो फेस मुझे लगता है कि सबसे मुश्किल है करना। तो आफ्टर टॉस अपडेट मिलेगा आपको Telegram channel, Telegram channel join हो जाना। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, चैनल में नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you guys, bye.